नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ कंपनी के स्टॉक के रिगार्डिंग अपडेट यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूँगा। साथ ही साथ कुछ टेक्निकल चार्ट पैटर्न भी आपको दिखाऊँगा। बहुत शानदार बाइंग पोजीशन यहाँ पे देखने को मिला है। तो जो बाइंग पोजीशन में हमेशा आपको टेलीग्राम में पहले से अपडेट दे देता हूँ, तो वो टेलीग्राम में पहले मैं मेंशन कर चुका हूँ और आपको मैं यहाँ पे दिखाऊंगा किस तरीके से बाइंग ट्रेंड यहाँ पे देख सामने आया है। तो सब कुछ मैं डिस्कशन करूंगा, कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो देर देर किस बात की, अभी जाकर कर लीजिएगा इस तरीके से इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। सबसे पहले मैं आ, बात करूंगा दिग्गज एक कंपनी के बारे में जिसका नाम है क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी। देखिए clean science and technology के बारे में बात करूँ तो ये केमिकल सेक्टर के ऊपर काम करते हैं। देखिए हर कोई केमिकल इंडस्ट्रीज को देखेंगे तो हर स्टॉक के ऊपर गिरावट है, इसके पीछे एक ही कारण है। देखिए रॉ जिसका जो प्रोडक्शन है वो प्रोडक्शन मतलब जितनी कंपनी कर चुके हैं उतना प्रोडक्शन वो सेल आउट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि आप सभी जानते हैं यूएस मार्केट में रिसेशन होने के कारण, चाइना में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन होने के कारण केमिकल प्रोडक्ट उसको चाइना क्या कर रहा है, यूएस यूके जैसे और इस तरीके से कंट्रीज़ में, यूरोप जैसे कंट्रीज़ में वो क्या कर रहा है, बेच रहा है, और वो भी सस्ते दामों में। तो इसीलिए जिस कंट्री को इंडिया बेच रहा था वही कंट्री में अभी स्लो डाउन देखने को मिला, मतलब इंडिया में स्लो डाउन देखने को मिला और इसी के चलते हुए प्रेशर देखने को मिला है। तो ये अभी इन्फ्लेशन रेट हाइक होने के कारण ही इस तरीके से सिनेरियो चल रहा है। जब सारे सारे डेटा ठीक हो जाएगा, मतलब सारे इन्फ्लेशन रेट कम हो जाएगा, देखिए ये तो सब मतलब हमेशा आ, नहीं रहेंगे, कभी ना कभी तो ठीक होगा। तो जब ठीक हो जाएगा तब इस तरीके से आपको अच्छा खासा सिनेरियो देखने को मिलेगा। तो रही बात इस कंपनी के डिटेल्स के बारे में, तो मैं एक चीज़ आपको बता दूं, तो मैं आज जिस कंपनी के बारे में बात करूं क्लीन साइन, इस कंपनी के ऊपर कुछ गुड अपडेट्स यहाँ पे सामने आ चुके हैं। वो अपडेट्स क्या है चलो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे एक चीज़ आप देखेंगे तो प्रोमोटर के पास होल्डिंग कितना है, 78.5% के आसपास। और कंपनी इस बार कि, किस तरीके से रिजल्ट किया आप देखेंगे तो कंपनी का सेल्स जो है पिछले क्वार्टर के तुलना, मतलब पिछले सालों के क्वार्टर्स के तुलना में इस बार क्वार्टर का जो रिजल्ट है आ, अच्छा खासा यहाँ पे सेल्स देखने को मिला। तो सेल्स का इंक्रीजिंग होना, उसके साथ ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मार्जिन भी इंक्रीजिंग होना, क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन में थोड़ा सा इम्पैक्ट देखने को मिला है, मतलब एक्सपेंस को कंट्रोल करके कंपनी अच्छा खासा प्रॉफिट किए, तो इसलिए प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा खासा देखने को मिला है। और ये सारे पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो कंपनी में अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला। तो देखिए जब कोई कंपनी कंटिन्यूसली प्रॉफिट करता है तब उस कंपनी के ऊपर आपको एक अच्छा खासा मोमेंटम आज नहीं तो कल जरूर मिलेगा, क्योंकि कंपनी में ऐसे नहीं कि कंपनी में कुछ खराबी है, बिल्कुल शानदार कंपनी है। देखिए क्लीन साइंस कंपनी के नाम में ही पता चल गया, clean company neat and clean ही है।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि देखिए कंपनी का return of equity, return of capital employed देखिए धमाका जैसा है और कंपनी टोटली डेट फ्री है। तो इस तरीके से कंपनी को अगर आप छोड़ देंगे तो आपको स्टॉक मार्केट में दूसरा कंपनी नहीं मिलेगा। तो देखिए ये मेरा कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, मैं आपको मेरे एक्सपीरियंस के साथ आपको बता रहा हूँ कि इस तरीके से कंपनी कितना स्टेट स्टैंड होता है। अब रही बात प्रोमोटर के होल्डिंग का, तो प्रोमोटर कवर और सेबी के रूल्स के हिसाब से 75% से ज़्यादा होल्डिंग किसी भी कंपनी के ऊपर नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे कितना है, 78.5%। इसका मतलब बाकी स्टेक उसको बेचना पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पे अनाउंसमेंट भी किया गया है। वो स्टेक कौन बेचेंगे, देखिए चलो मैं एक चीज़ और भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए इन्वेस्टर के मैं प्रोमोटर के पास यहाँ पे लेके जाता हूँ। देखिए ध्यान से दीजिएगा, देखिए प्रोमोटर में जितने सारे प्रोमोटर्स हैं इसका, तो हर किसी के पास यहाँ पे होल्डिंग है, हर किसी के पास, और इसी होल्डिंग्स में कुछ होल्डिंग्स बेचा गया है। वो होल्डिंग्स कौन किसने बेचा, चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पे देखिए आशा अशोक जो है वो उन्होंने क्या किया, सेल आउट किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं आशा अशोक, यहाँ पे आपको आप देख सकते हैं आशा अशोक, उनके पास जो होल्डिंग है उस होल्डिंग से उन्होंने कुछ स्टेक बेचा है। तो कितना स्टेक बेचा उन्होंने यहाँ पे देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देता हूँ और भी क्लियर हो जाएगा। तो, तो देखिए टोटल कुल मिलाकर nine lakhs eighty four thousand three hundred quantity sorry मतलब क्वांटिटी बेचा गया है और उसका percentage point nine two percent के आसपास है। तो इस तरीके से टोटल क्वांटिटी यहाँ पे उन्होंने क्या किया, बेच दिया। तो क्यों बेचना पड़ा, क्योंकि देखिए अगर बेचेंगे नहीं तो आज नहीं तो कल तो उसको सेबी के रूल्स के हिसाब से 75% के नीचे होना चाहिए, तभी कंपनी को खुद को बेचना पड़ेगा। तो किसी न किसी प्रोमोटर को तो बेचना होगा। तो इसीलिए मुझे लग रहा है इस तरीके से प्रोमोटर ने थोड़ा सा स्टेक यहाँ पे कम किया। तो बहुत सारे दोस्त कहेंगे सर प्रोमोटर ने स्टेक कम किया, क्या इसमें कुछ गड़बड़ी देखने को मिलेगा? बिल्कुल भी नहीं, उल्टा अच्छी बात हुआ है क्योंकि सेबी के रूल्स के हिसाब से वो सारे काम किया जा रहा है। तो मैं जरूर कहूँगा clean science जैसे कंपनीज के ऊपर फोकस रखिएगा क्योंकि इस कंपनी के धमाका परफॉर्मेंस आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगा। तो रही बात इसके कंपनी के चार्ट पैटर्न का, ध्यान दीजिएगा। चार्ट पैटर्न में कुछ मेंशन आपको करूंगा और इस एक नया टेक्निकल चार्ट पैटर्न आपको सिखाऊंगा मैं, जिस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। देखिए दो तरीके से अगर पैटर्न देखेंगे, दो तरीके से अगर चीज़ देखें देखेंगे आपको कुछ देखने को मिलेगा। जैसे देखिए यहाँ पे क्या बन रहा है, एक देखा जाए तो एक शोल्डर, हेड और शोल्डर, इस तरीके से हेड एंड शोल्डर पैटर्न बन रहा है। साथ ही दूसरे तरीके से आप देखेंगे तो कप एंड हैंडल जैसे भी पैटर्न बन रहा है। तो दोनों ही पैटर्न यहाँ पे बता रहा है कि कंपनी इस रेंज को ब्रेकआउट कर चुके हैं। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे रिट्रेसमेंट भी देखने को मिला। मुझे लगता है एक शानदार बड़ा मोमेंटम इस लेवल से देखने को मिलेगा। दूसरी बात ये था एक, एक पैटर्न। दूसरी पैटर्न क्या है मैं आपको बता दूं। दूसरी पैटर्न बहुत मेरे फेवरेट है, वो क्या है, किसी भी स्टॉक अगर 200 डेज ईएमए के 200 डेज ईएमए के नीचे है, तो किसी भी स्टॉक 200 डेज ईएमए के नीचे है और वो स्टॉक कोई कंटिन्यूसली कोई भी ग्रीन कैंडल बना रहा है, तो टोटल ग्रीन कैंडल अगर 20% के ऊपर हो तो एक अच्छा खासा रैली आपको वहां से देखने को मिलेगा, और वो भी कितना दूर तक, 20% ही तक। इसका मतलब आपको 20% का रिटर्न गेन यहाँ पे मिल सकता है। तो आप किस तरीके से मार्किंग करेंगे, अगर आप डाउन साइड से अप साइड तक मार्किंग करेंगे तो आपको देखिए ट्वेंटी परसेंट ही यहाँ पे ट्रेंड देखने को मिला। तो आपको करना क्या है, एक कैंडल आपको ऊपर लगा देना है। तो कभी भी अगर मतलब कंपनी दो तरीके से आपको पैटर्न दिखा, दिखा सकते हैं। देखिए यहाँ पे जो कप एंड हैंडल बना उसका टारगेट होगा, अगर इसको ब्रेकआउट कर चुके हैं तो एंटी लेवल अगर यहाँ पे आपको हो चुके हैं तो आपका टारगेट रहेगा सेवनटीन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स के आसपास। और अगर आप इसी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं, इसी, इसी तरीके से इसी पैटर्न को फॉलो कर रहे हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी पैटर्न्स के हिसाब से, तो जब स्टॉक इस रेंज तक आएगा तब यहाँ से एंट्री लेना और एग्जिट होगा आपका इसी रेंज के आसपास। इसका मतलब आपको हर दिशा में टारगेट मिल सकता है। अगर मान के चलिए यहाँ पे एंट्री ले लिया और स्टॉक में गिरावट होकर इस रेंज तक आया तो आपको एक मौका दिया जाएगा फिर से एवरेज करने का और अच्छा खासा आपको दो बार प्रॉफिट मिलेगा। यहाँ पे एवरेज का प्रॉफिट मिलेगा और कप एंड हैंडल पैटर्न का भी प्रॉफिट मिलेगा। तो इसका टेक्निकली चार्ट पैटर्न में पहले से ही टेलीग्राम में अपडेट दे चुका हूँ। सेकेंड जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है bajaj finance। तो bajaj finance के बारे में बात करूँ तो अकेला एक धमाका कंपनी है, क्योंकि ये एन बी एफ सी का एक लीडर कंपनी है। साथ ही साथ कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो हमेशा मतलब बे मतलब देखा जाए तो एक धमाका जैसा कंपनी है, क्योंकि कंटिन्यूसली कंपनी सेल्स को इंक्रीज करते हैं, एक्सपेंस को, इंटरेस्ट को कम करते हैं, एक्सपेंस को कम करते हैं, उसके बाद अच्छा खासा प्रॉफिट मार्जिन भी ग्रोथ करते हैं। अगर देखेंगे तो कंपनी का फाइनेंशियल मार्जिन में कंपनी पिछले साल में 39% था, इस बार भी 39% देखने को मिल चुके हैं। इसका मतलब एक अच्छा खासा ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिलता है। तो कंपनी की इस तरीके से ग्रोथ होने के पीछे कारण कौन सा है वो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे अंदाजा दे देता हूँ। देखिए कंपनी क्या बता रहा है, कंपनी बता रहा है कि bajaj finance में स्पिन ऑफ पेमेंट बिजनेस। तो कंपनी क्या, क्या कर रहे हैं, कंपनी बता रहा है कि खुद का जो बिजनेस है उस बिजनेस को अलग एक बिजनेस में कन्वर्ट करेंगे और वो बिजनेस कौन सा होगा, पेमेंट बिजनेस। तो स्पिन ऑफ करेंगे मतलब बिजनेस से खुद, खुद का कुछ स्टेक यहाँ पे अलग करेंगे एक और नया सेगमेंट बनाने के लिए, उसका नाम होगा पेमेंट बिजनेस। तो यहाँ पे खुद देख सकते हैं, देखिए where it has been maintain that company is looking to spin off, uh, of its payment, uh, vertical and separate subsidiaries। मतलब पेमेंट सिस्टम के ऊपर एक नया कंपनी वो सेपरेट, uh, यहाँ पे, uh, सब्सिडरीज कंपनी लेके आने, मतलब ले आना चाहते हैं। तो मेरे हिसाब से एक बहुत बड़ा अपडेट है जिसके चलते कंपनी का बिजनेस थोड़ा सा डाइवर्सिफिकेशन होगा, फिर भी कंपनी को डायरेक्टली ग्रोथ होगा क्योंकि अलग पेमेंट सिस्टम कर देंगे तो वहाँ से एक अस-, अलग कस्टमर एक्वायर होगा और वहाँ से एक्स्ट्रा बेनिफिट का, अ, कंपनी को फायदा मिलेगा। और ये था एक अपडेट जो अपडेट्स मुझे बहुत शानदार लगा। दूसरा कौन, कौन सा अपडेट है, दूसरा अपडेट आपको मिलेगा मनी कंट्रोल वेबसाइट के ऊपर, तो आप जाकर देख सकते हैं मनी कंट्रोल वेबसाइट, वेबसाइट के ऊपर। देखिए जेफरीज जो एक वर्ल्ड के एक पॉपुलर, अ, फ-, मतलब एफ आई एस है, फ-, मतलब फॉरेन पोर्टफोलियो कंपनीज है, फॉरेन इन्वेस्टर है, उन्होंने क्या किया, bajaj finance के ऊपर टारगेट प्राइस जो है वो सी सेवेंटीन परसेंट अपसाइड, मतलब अभी जो टारगेट है उससे उनका टारगेट जो यहाँ पे रखा गया है सेवेंटी परसेंट अपसाइड। और उन्होंने टारगेट रखने के पीछे कारण भी बताया, कंपनी 8300 लेवल तक जाने के लिए तैयार हो चुके हैं, क्योंकि ब्रोकरेज फर्म जेफरीज ने यही कहा कि bajaj finance जिस तरीके से काम कर रहे हैं उस बेसिस में कंपनी का टारगेट ऑलमोस्ट 8300 तक जरूर जाएगा। तो अभी करंट प्राइस कितना है, 7200 के आसपास, और करंट प्राइस से हंड्रेड सॉरी 1000 के आसपास उन्होंने टारगेट ज़्यादा रख चुके हैं। तो ऑब्वियसली ये दोनों ही पॉइंट यही मेजर करते हैं कि कंपनी का अपकमिंग सीजन बहुत अच्छा खासा हो सकते हैं। रही बात इस कंपनी के चार्ट पैटर्न का, ध्यान दीजिएगा इस चार्ट पैटर्न को, तो मैं पहले भी आपको मेंशन किए थे कि यहाँ पे एक ट्रेंड में आपको टेक्निकली चार्ट पैटर्न के हिसाब से आपको साथ शेयर किया था और एंट्री लेने के लिए भी मैं आपको मतलब TELEGRAM में अपडेट भी दिया था और अच्छा खासा देखिए एक रैली दिखाया और अच्छा खासा एक प्रॉफिट बुकिंग भी हुआ। तो फिर से एक एंट्री लेवल बन सकता है, मगर यहाँ पे जो जिस तरीके से आ, मतलब देखा जाए तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना है कंटिन्यूसली, यहाँ पे रेजिस्टेंस कौन बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो इस रेजिस्टेंस तक मुझे लगता है इस रेजिस्टेंस तक कंपनी का जो स्ट्रेंथ है वो जा सकते हैं। तो रेजिस्टेंस तक जाने के लिए कंपनी को अभी भी थोड़ा सा यहाँ पे वॉल्यूम करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए कोई भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस अगर तोड़ता है तो वहाँ पे थोड़ा सा वॉल्यूम क्रिएट करता है, उसके बाद अगर अपसाइड जाए तो बहुत बड़ा रैली आपको जरूर दिखेगा। मतलब 7600 तक कंपनी का जाने का चांसेस है और इस जाने के लिए कंपनी को थोड़ा सा यहाँ पे वॉल्यूम क्रिएट होगा करना पड़ेगा, क्योंकि लॉन्ग जर्नी करके कंपनी इतना दूर तक जा चुके हैं। तो इंतजार करना, कभी भी मौका मिले तो मैं आपके साथ TELEGRAM में अपडेट दे दूंगा। तो लास्ट जो कंपनी है जिसका नाम है आप देख सकते हैं आयन एक्सचेंज लिमिटेड। तो आयन एक्सचेंज लिमिटेड के बारे में बात करूं तो कंपनी का जो फेस वैल्यू है वो दस रुपये के आसपास है, मतलब कंपनी का जो फेस वैल्यू है उसका दस रुपये के आसपास फेस वैल्यू देखने को मिला। तो कंपनी यहाँ पे स्प्लिट का अनाउंसमेंट कर चुके हैं और अगर आप देखेंगे तो स्प्लिट का जो डेट है वो भी मेंशन किया गया है बारह जून। बारह जून के कंपनी स्प्लिट अनाउंसमेंट कर चुके हैं, एक के बदले आपको दस शेयर देने वाले हैं। देखिए जितने दोस्तों के पास इस कंपनी की हिस्सेदारी है तो उनको तो स्प्लिट मिल जाएगा, और अगर आप फेस इशू फेस बाई करना चाहते हैं तो थोड़ा सा स्टडी करके करिएगा। कंपनी बहुत छोटा है, कंपनी का जो मार्केट कैप अगर ध्यान से ध्यान दीजिएगा कंपनी का मार्केट कैप कितना है, पाँच हज़ार सात सौ करोड़ के आसपास। और इस कंपनी के ऊपर एक बार स्टडी करना, उसके बाद सारे इन्फॉर्मेशन चेकआउट करने के बाद ही निवेश करना। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, इसी तरीके से वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।